Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका स्टूडियो में। तो दोस्तों आज मैं एक न्यू सेशन स्टार्ट कर रहा हूं आप सबके लिए, Vartaman me Kon Kya hai. ये करंट अफेयर से रिलेटेड है, यानी आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम से, आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी आप कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन आपका आजकल देखे जा सकते हैं और आजकल मिलते हैं गाइस। यहाँ पर प्रीवियस में जितने भी एग्जाम्स हुए हैं उनको यहाँ पर टॉपिक को लेकर उठाया गया और उससे रिलेटेड यहाँ पर सवाल पूछे जा रहे हैं। तो गाइस अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको ये वीडियो इस तरह का आपको अच्छा लगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा कि इस तरह से मैं अगला सेशन आपके लिए आऊँ। तो गाइस अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए। तो चलते स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, बी सी सी आई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? यानी आपको बताना है बी सी सी आई के नए अध्यक्ष कौन है जो है नियुक्त किए गए हैं। तो गाइस मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, बी सी सी आई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? यानी बी सी सी आई के अभी हाल ही में जो है अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं, तो उसका नाम क्या है आपको कमेंट भी करना है यहाँ पे। तो गाइस इसका आंसर जो सही होगा होगा सौरभ गांगुली, यानी कि हमारे जो नए अध्यक्ष चुने गए हैं वो सौरभ गांगुली चुने गए हैं। अब बात रही बी सी सी आई, बी सी सी आई है क्या? तो गाइस ये बी सी सी आई जो है वो हमारे भारतीय क्रिकेट का बोर्ड संघ है। अब इसका फुल इसका फुल फॉर्म क्या है, ये क्वेश्चन आपको होना चाहिए क्योंकि आंसर में जो आपके यहाँ पे क्वेश्चन आते रहते हैं बी सी सी आई का फुल फॉर्म। तो इसका जो होगा फुल फॉर्म होगा the board of control for cricket in India. याद रखिएगा, the board of control for cricket in India. मैं यहाँ की बात करूँ, इसका फॉर्मेशन हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी एट में। इसके हेडक्वार्टर की बात करूँ तो मुंबई इसका जो है हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, बी सी सी आई के नए सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? यानी यहाँ के सचिव भी यहाँ पे नए नियुक्त किए गए हैं, तो इसका जो आंसर होगा जय शाह। यानी बी सी सी आई के जो नए सचिव जो हमारे सेक्रेटरी नियुक्त किए गए हैं वो उसका नाम है जय शाह। मैं आपको आगाह कर दूं, जय शाह अमित शाह के बेटे हैं, आपको ये ध्यान होना चाहिए। मैंने बी सी सी आई के फॉर्मेशन प्रीवियस में टोटली बता चुका हूं, ये आपको पहले ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा भारत के जो हमारे नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं वो शरद अरविंद बोबड़े, यानी एस ए बोबड़े जो है वो हमारे भारत के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं, मुख्य न्यायाधीश बने। तो ये ज्ञात होना चाहिए जो हमारे नए मुख्य न्यायाधीश बने वो कितने नंबर में के मुख्य न्यायाधीश हैं। ये तो सैंतालीसवें यानी फोर्टी सेवनवें नंबर के जो है मुख्य न्यायाधीश है। आपको ये क्वेश्चन बता दूं, मुख्य न्यायाधीश का जो एक्सपायर जो डेट होता है हमारे जो अधिकारी का रिटायरमेंट का जो डेट होता है यानी जो ईयर होता है वो सिक्सटी फाइव ईयर होता है रिटायरमेंट का, जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। बदर बेदर यहाँ पे जो justice of India supreme court के अन्य न्यायाधीशों की उम्र होती है सिक्सटी टू ईयर्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर यहाँ पे क्वेश्चन में जो है देखे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ए आई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं, यानी ए आई के नए अध्यक्ष अभी बनाए गए हैं, तो इसका नाम आपको यहाँ पे बताना। इसका आंसर सही होगा अरविंद सिंह, यानी कि ए आई के जो नए अध्यक्ष चुने गए हैं उसका नाम है अरविंद सिंह। अब नेक्स्ट है यहाँ पे ए ए आई। ए आई का मतलब है क्या? ए आई मतलब है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। इसका हेडक्वार्टर की बात करूँ तो न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। फॉर्मेशन हुआ था एक अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी फाइव, यानी उन्नीस सौ पंचानवे इसका फॉर्मेशन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है एन एच ए आई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं, ये भी आपको बताना है। एन एच I के जो अध्यक्ष नियुक्त किए हैं हाल ही में उसका नाम यहाँ पर क्या है, तो इसका नाम है सुखबीर सिंह सिंधु, यानी कि जो अध्यक्ष चुने गए एन एच I के वो सुखबीर सिंह सिंधु चुने गए हैं। अब आपको क्वेश्चन आना चाहिए कि एन एच I का है क्या, एन एच I है क्या हमारा, तो एन एच I है National Highway Authority of India, National Highway Authority of India. इसका हेडक्वार्टर की बात करूं, इसका भी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। इसका फॉर्मेशन यहाँ पर उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ हुआ था और यहाँ पे जो अध्यक्ष चुने गए हैं ये आपको पता है सुखबीर सिंह सिंधु चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है I am F के नए प्रमुख कौन नियुक्त हुए। यहाँ आपको ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे अक्सर सवाल जो आप group D, N T P C, otherwise D R D O, M T S किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसमें अक्सर सवाल ये जो है देखा जा सकता है। I am F के जो हमारे नए प्रमुख नियुक्त किए गए हैं उसका नाम है क्रिस्टलिना जॉर्जिया। ये आपको याद कर लेना है गाइस, क्रिस्टलिना जॉर्जिया याद कर लेना है, I am F के जो हमारे नए प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए। अब I am F की बात करें तो I am F का जो फुल फॉर्म है वो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो कैलिफोर्निया यानी यू एस ए के अंडर में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के नए गृह सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं। भारत के नए गृह सचिव नियुक्त किए गए हैं अजय भंवरलाल। ये गाइस यहाँ पे भंवरलाल याद रखिएगा, अजय भल्ला है, अजय भल्ला ये आपको याद रखना है, इसको काट दीजिएगा आप, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे गृह सचिव नियुक्त किए गए हैं अजय भल्ला, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। नेक्स्ट है भारत के नए रक्षा सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं। तो हमारे एक गाइस मैं एक प्रीवियस क्वेश्चन आपको ये बता दूं, आप सबको पता होना चाहिए, जो गृह सचिव हैं ये अजय भल्ला नियुक्त किए गए हैं, बट गृह मंत्री प्रेजेंट में कौन है ये आपको पता हो जाना है, हमारे अमित शाह जी हैं वो गृह मंत्री हैं, और हम अमित शाह के जो बेटे हैं जय शाह वो हमारे अभी जो है बी सी सी आई के सचिव नियुक्त किए गए हैं। यहाँ मैंने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के रक्षा सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? इसका आंसर होगा अजय कुमार। अजय कुमार जी हमारे रक्षा सचिव जी हाल ही में अपॉइंटमेंट किए गए हैं। यहाँ पर मैं बात करूँ रक्षा सचिव तो यहाँ पर आपको याद होना चाहिए कि प्रेजेंट टाइम पे रक्षा मंत्री कौन है, तो राजनाथ सिंह जी हैं जो हमारे प्रेजेंट टाइम में रक्षा मंत्री यानी कि डिफेंस मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर भारत के नए कैबिनेट सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं, तो इसका सही आंसर होगा राजीव गोबा। गाइस यहाँ पे गोबा कर लीजिएगा, राजीव जो गोबा है वो हमारे भारत के नए कैबिनेट सचिव यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यू I D A I के नए सी ई ओ कौन बने हैं? ये हाल ही में सी ई ओ बनाए गए हैं यू I D A I के। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, जो इसका आंसर सही होगा पंकज कुमार, यानी पंकज कुमार को यू I D A I के यहाँ पर सी ई ओ बनाए गए हैं। तो गाइस यहाँ पे यू I D A I का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। इसका जो फुल फॉर्म है वो है आपका unique identification authority of India, यानी कि शॉर्ट टाइम इसको हम आधार बुलाते हैं, आपको पता ही है। इसका जो फॉर्मेशन हुआ था करीब यहाँ पे दो हज़ार नौ यानी अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार नौ में इसका फॉर्मेशन हुआ था। इसका भी हेडक्वार्टर आपका न्यू दिल्ली है। अदरवाइज यहाँ के जो चेयरमैन है वो सत्यनारायण जी है यहाँ पर। तो गाइस जितना आपको यू I D A I के बारे में पता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो राज्यसभा के जो प्रेजेंट टाइम में महासचिव नियुक्त किए हैं उसका नाम है देश दीपक वर्मा। ये आपको पता होना चाहिए, राज्यसभा के जो प्रेजेंट टाइम में महासचिव है उसका नाम है देश दीपक वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा N S G, N S G के नए महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो हमारे प्रेजेंट टाइम में जो एन एस जी के महासचिव नियुक्त हैं उसका नाम है अनूप कुमार। अनूप कुमार जी को महासचिव बना गया है एन एस जी का। अब एन एस जी है क्या? एन एस जी आप सबको पता होना, एन एस जी का फुल फॉर्म होता है national security guard, national security guard इसका फुल फॉर्म है। यही का जो अनूप कुमार जी नियुक्त किए गए उसके महासचिव है। हेडक्वार्टर इसकी बात करूँ तो न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। नाइनटीन नाइन्टी फोर में इसका फॉर्मेशन किया गया था गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी आई बी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? जो हमारे पी आई बी के नए महानिदेशक बनाए गए हैं उसका नाम है के एस धतवालिया, यानी के एस धतवालिया जी को पी आई बी का नया महानिदेशक जो है नियुक्त किया गया। अब पी आई बी है क्या? पी आई बी है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, इसके हेडक्वार्टर भी न्यू दिल्ली। यहाँ पर मैं बात करूँ इसका भी फॉर्मेशन तो नाइनटीन नाइनटीन यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस में इसको जो फॉर्मेशन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह और इसका लास्ट क्वेश्चन है, एल आई सी के नए चेयरमैन कौन नियुक्त किए गए हैं? तो आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे जो है सवाल आते रहते हैं। तो हमारे जो प्रेजेंट टाइम पे एल आई सी के चेयरमैन नियुक्त किए हैं उसका नाम है एम आर कुमार, यानी एम आर कुमार जी को एल आई सी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। एल आई सी के बारे में आप सबको पता ही होना चाहिए गाइस। तो एल आई सी का फुल फॉर्म है life insurance corporation of India. अब इसका हेडक्वार्टर की बात करें तो मुंबई इसका हेडक्वार्टर है और इसका फॉर्मेशन फर्स्ट सितंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स यानी उन्नीस सौ छप्पन में इसका फॉर्मेशन किया गया था। अब चेयरमैन तो यही बने गए हैं एम आर कुमार, तो ये आपको याद होना चाहिए। तो गाइस ये रहा आप सबके लिए न्यू अपॉइंटमेंट, यहाँ पे जो भी अपॉइंटमेंट किए गए हैं उनके लिए वर्तमान में कौन क्या है कि न्यू फर्स्ट सीरीज। गाइस आपको जरा सा भी यूजफुल लगा वीडियो तो लाइक करें हमारे वीडियो को और कमेंट करके जरूर बताइएगा गाइस कैसा लगा। और इसी तरह आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए या अदरवाइज नहीं चाहिए, किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आपको कमेंट जरूर करना है। और हमारे चैनल पे नए सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। मैं बता दूं इस पर गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट दी भी जाती है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।